परियोजना लागत तब की अब तो 43 करोड रुपया हो गया है उस समय ब्याज मुक्त कर्ज राजस्तान सरकार 56,000 करोड रुपया देने की तैयारी में थी मतलब परियोजना लागत से डेड़ गुना कर्ज कॉंग्रेस सरकार देने जा रही थी और ये सब पूरा भार आपके और हमारे उपर पड़ता भाई हो हमने 56,000 करोड रुपय की कर्ज की जो बातचीत की तब 40,000 करोड उसमें से कम करवाए और आज अगर हम कर्ज दे रहे हैं तो सिर्फ 16,000 करोड रुपया का कर्ज हम लोगों ने उसको कम करके आप उनको दे दिया है और सुनो, internal rate of return जो होता है, मैंने इसका return जो होता है, वो 6 प्रतिशत मतलब अगर धंदे में एक रुपया लगाते हो, तो सिर्फ 6 पैसे मिलते हैं ये था कॉंग्रेस का नफ़ा नुकसान का हिसाब और हमारी सरकार आते ही, एक रुपय के उपर 12 पैसे का फाइदा भाईयों, डबल फाइदा, दुगना फाइदा करने का काम इस सरकार ने किया है और ये कैसे हुआ, ये इसलिए हुआ, क्योंकि हम लोगों ने जनता को अपने ध्यान में रखा हमने अपने बारे में नहीं, अपनी पार्टी के बारे में नहीं, अपने परिवार के बारे में नहीं, अपनी जनता और अपने इस छेत्र के बारे में सोचने का काम किया